उत्तर प्रदेश के बागपत में गुरुवार को एस्टन परिफेरल एक्सप्रेस वेपर एक हेलिकॉप्टर की एमर्जिंसी लैंडिंग की गई इंडियन एरफोर्स का ये हेलिकॉप्टर गाजियाबाद के हिंडन एरबान भरकर चंडीगड की तरफ जा रहा था रास्ते में तक्नी की खराबी के चलते एक्सप्रेस वेपर उसकी एमर्जिंसी लैंडिंग करानी पड़ गई गाजियबाद के हिंडन एरबेस से एरफोर्स के टू सीटर हेलिकॉप्टर चीता ने गुरुवार की सुभा चंडीगड के लिए उडान भरी थी रास्ते में हेलिकॉप्टर में कुछ तक्नी की खराबी आ गई आनन फानन में पालेट ने हेलिकॉप्टर को रटॉल के पास परिफेरल एक्सप्रेस वेपर उतार दिया एरफोर्स की अधिकारियों को सूच ना दी गई मौके पर चांदी नगर एरफोर्स स्टेशन की कमांडो टीम तुरंथ पहुची साथ ही इस थानिये पुलिस को भी खबर दी गई जो मौके पर मौझूद रही लोगडाउन के बीच हुई इस घटना मुद देखने के लिए आसपास के गाउं के लोग जुटने लगे जिन्हें पुलिस ने वहां से हटा दिया हेलिकॉप्टर में पाइलेट आमित यादव और सेह पाइलेट जेयस पांडे मौझूद थे मौके पर पहुँची मेकैनिकों की टीम ने आधे घंटे की मश्रक्त के बाद हेलिकॉप्टर के फॉल्ट को ठीक किया जिसके बाद हेलिकॉप्टर ने फिर से उडान भरी हानकि इस बार हेलिकॉप्टर चंडी गड के लिए नहीं उडा बलकि उसे वापस हिंडेन एर बेस लोटा दिया गया वैसे गनिमत रही कि इस बग देश में लॉकडाउन चल रहा है ऐसे में सड़के खाली पड़ी है परना अचानक आए फॉल्ट के तुरंत बाद हेलिकॉप्टर को एक्सप्रेस वे पर लैंड कराना शाय थोड़ा मुश्किल होता या फिर इसमें थोड़ा और वक्त लग जाता NBT Online की रिपो